अपनी बात की शुरुआत जब हम भगवान श्री के दिव्य मार्गानुसारी जीवन का आचमन कर रहे हैं कि किसी भी गृहस्थ को एक निर्मल और पवित्र जीवन का मालिक कैसा बनना चाहिए, हम इन सब बातों से कई दिन से रूबरू हो रहे हैं। अपनी बात की शुरुआत में एक प्यारी सी घटना से कर रहा हूं। कहते हैं एक राजा के चार रानियां थी। पहली रानी बहुत पहले मिल गई थी, दूसरी रानी उसके कुछ सालों के बाद मिली थी, तीसरी रानी और सालों के बाद मिली थी और चौथी रानी कुछ और सालों के बाद मिली थी। तो आप बता सकते हैं राजा सबसे ज्यादा कौन सी वाली रानी से प्यार कर रहा होगा? बुद्धि लगाओ, जो सबसे पहले मिली वो, या जो उसके बाद मिली वो, या उसके बाद मिली वो, या और उसके बाद मिली वो। आप अपने आप को ही खड़ा कर लो, सोचो ज्यादा किससे प्यार कर रहे होगा। बुद्धि लगाओ, बुद्धि लगाओ, बुद्धि लगाओ। अगर पहले से कर रहा होता तो दूजी की कहां जरूरत पड़ती, दूजी से पूरा मन लगे हो तो तीजी की कहां जरूरत पड़ती। और तय है वो राजा चौथी वाली रानी से बेहद प्यार करता था। चौबीसों घंटा उसके साथ जीने की कोशिश करता, चौबीसों घंटा उसको ही दिमाग में लिए चलता, चौबीसों घंटा उसके साथ ही अपनी जिंदगी जीने की कोशिश करता। राजा सबसे ज्यादा प्यार चौथी वाली रानी से करता था, उससे कम कम भी बेहद कम दूसरी वाली रानी से करता था, उससे भी कम तीसरी वाली रानी से करता था। और जो सबसे पहली थी उसका तो चेहरा देखना भी राजा पसंद नहीं करता था। वो तो बेचारी परित्यक्ता हो गई, उसको तो राजमहल में भी रखने को तैयार नहीं था। राजमहल के कोने में एक छोटा सा कमरा उसको दे दिया गया और वो वहीं अपनी जिंदगी जी रही थी। राजा उससे कभी मिलता भी नहीं था, उससे बतियाता भी नहीं था, उससे मेल मिलाप भी नहीं करता था, उसका हाल जानने भी नहीं चाहता था, उसको कभी दिमाग में भी नहीं लाता था। एक बार राजा बीमार पड़ गया, तबीयत बिगड़ती चली गई, बिगड़ती चली गई, बिगड़ती चली गई और अब तो मौत ही सामने आ गई, मृत्यु उसके सामने आ गई और आकर कहा, राजन तेरा आयुष्य पूरा हो गया, अब मैं तुझे साथ ले जाना चाहती हूं, तुम्हें मेरे साथ चलना पड़ेगा। राजा ने कहा, मैं अकेला थोड़ी चलूंगा, मेरी चार चार रानियां हैं, मैं उनको भी साथ लेकर जाऊंगा। मौत ने कहा, ठीक है, कोई तेरे साथ चलने को तैयार हो तो उससे बात कर ले, ले चल, मुझे कहां दिक्कत है, जो भी तेरे साथ चलने को तैयार हो ले चल। राजा ने कहा, और कोई चले या ना चले, पर मैंने जिस चौथी रानी से बेहद प्यार किया है, चौबीस घंटे उसके साथ जिया है, मन में भी उसको जिया, तन में भी उसको जिया, विचारों में भी उसको जिया, मैं हर पल उसी के लिए जीता रहा, मैं उस रानी को तो साथ लेकर ही जाऊंगा। राजा ने उस रानी को बुलाया और बुलाकर कहा, मुझे मौत लेने के लिए आई है, तुम्हें मेरे साथ चलना पड़ेगा। चौथी वाली रानी ने कहा, ना बाबा ना, मैं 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 साथ नहीं चल सकती, मैं पहले ही हाथ जोड़ती हूं, जैसे ही तुम्हारा शरीर छूटा कि मेरा भी तुमसे साथ छूटा।
राजा अचंभे में पड़ गया। अरे मैं जिंदगी भर जिसके लिए जीता रहा, जिसको प्रेम प्यार मोहब्बत करता रहा, वो रानी तो एक मिनट में हाथ छिटक गई। राजा ने दूसरी रानी को भी बुलाया और उसको बुला कर कहा तुम चल दो। उसने कहा ना बाबा ना, मैं भी नहीं चल पाऊंगी, मुझसे संभव नहीं है तुम्हारे साथ चलना। हाँ ठीक है, ज्यादा से ज्यादा मैं दरवाजे तक तुम्हारे साथ चल दूंगी, इसके बाद नहीं जाऊंगी। राजा ने तीसरी रानी को बुलाया, उसे पता था जब चौथी वाली सबसे प्यारी नहीं चल रही है, दूसरी वाली नहीं चल रही है, पर एक बार इसको भी पूछ लूं शायद ये चल दे। और तब राजा ने तीसरी रानी को कहा तू चल दे। उसने कहा ठीक है, मैं देखो तुम्हारे साथ तो नहीं चल सकती, पर शमशान तक तुम्हारे साथ चलने का तुमसे वादा करती हूं। राजा को लगा जिसको मैं बेहद प्यार करता था वो भी रानी नट गई, जिसको थोड़ा कम करता था वो भी नट गई, जिसको और कम करता था वो भी नट गई, पर मैंने जिसका मुंह नहीं देखा, जिसकी सार संभाल नहीं ली, जिसको कभी पूछा नहीं, जिसके कभी काम आया नहीं, सुख दुख का कभी उसके सार संभाल ली नहीं, जिसकी खुशियों का मैंने कभी ध्यान रखा नहीं, वो तो इंपॉसिबल है, वो कैसे चलेगी मेरे साथ। लेकिन जब चौथी वाली सुंदर रानी चली गई, तीसरी वाली चली गई, दूसरी वाली चली गई, तब पहली रानी परित्यक्ता रानी जिसका राजा ने कभी ख्याल नहीं किया था, वो रानी आई। और राजा जो निश्चेत हो जाता था, आंखों में आंसू आ रहे थे, ओ तो दुनिया में कोई मेरे साथ चलने वाला नहीं। तब पहली रानी ने राजा को अपनी गोद में लेटाते हुए सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, हे राजन चिंता मत करो, जिसका तुमने जीवन भर कभी ख्याल नहीं किया, जिसको तुमने जीवन में कभी पूछताछ नहीं की, जिससे जीवन में कभी सुख दुख की तुमने बात नहीं की, आज मैं वादा करती हूं मैं चलूंगी तुम्हारे साथ, चलो मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूं। और तब राजा को लगा ओ तो मैंने बाकी तीनों रानियां बेवजह ही इकट्ठी कर रखी थी, असली मेरा साथ निभाने वाली तो ये रानी है। और तब कहते हैं वो रानी राजा के साथ दुनिया से निकल पड़ी। ये चार रानियां चार रानियां नहीं, ये चार पत्नियां चार पत्नियां किसी राजा की नहीं, ये हर इंसान की है। अब ध्यान में लीजिए कौन कौन सी पत्नी ने कब कब इंसान का साथ छोड़ा। इंसान की, राजा की चौथी रानी शरीर, तीसरी रानी बोलो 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 हैं धन, दूसरी रानी परिवार। पर जो पहली राजा की परित्यक्ता रानी थी उसी का नाम भगवान कहते हैं, वो आत्मा थी। और तब आत्मा ने उस राजा को जगाते हुए कहा कि राजन, तू जिंदगी भर जिस रानी के पीछे भागता रहा, शरीर के पीछे, जैसे ही आत्मा निकल गई कि शरीर निश्चेष्ट हो गया। तू जिस तीसरी रानी के पीछे भागता रहा वो था धन, लेकिन जैसे ही शरीर छूटा दरवाजे तक वो साथ निभाया। और याद रखना, उसकी तुम्हारी दूसरी रानी थी, उसका नाम था परिजन। कहां तक काम आते हैं पता है? शमशान तक। मेरे भाई एक बात जीवन में याद रखना, जब हमारा शरीर छूटता है ना तो याद रखना, पत्नी मकान तक, समाज शमशान तक, बेटा अग्निदान तक, पर अच्छे कर्म ठेठ भगवान तक साथ जाते हैं।
ये जीवन की सच्चाइयां हैं। पत्नी मकान तक रह जाएगी। ये जो चार राजा की रानियां हैं, ये हर एक की रानियां हैं। आदमी सबसे ज्यादा अपने शरीर पे ध्यान देता है, उसको सजाता है, उसको संवारता है, उसको बलिष्ठ बनाता है, उसको सुख देता है, उसको खुशियां देना चाहता है, चारों तरफ के सुख उसको देना चाहता है। आदमी दूसरा सबसे ज्यादा ध्यान रखता है, धन का ध्यान रखता है, मैं और धन बटोर लूं, और पैसा बटोर लूं, और पैसा बटोर लूं। जिंदगी भर आदमी धन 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 के पीछे लगा रहता है। और सच्चाई यह है, आदमी तब तक धन के पीछे लगा रहता है जब तक उसका निधन नहीं हो जाता। जब तक धन के पीछे इंसान लगा रहता है, जब तक उसका निधन नहीं हो जाता है। नंबर एक, पूरी जिंदगी जिसके पीछे लगाई वो शरीर यहीं रह गया। नंबर दो, पूरी जिंदगी भर जिसको कमाई वो वो बोलो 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 वो वो धन यहीं रह गया। और पूरी जिंदगी भर जिनके लिए दौड़ते रहे वो परिवार, परिजन, पत्नी यहीं रह गई। अब सोचो तुम्हारे साथ कौन चली? सिर्फ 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 हमारी आत्मा चली। संसार में साधक यूं जियो जैसे देहरी के दीप जले। जैसे कोई देहरी पर दीप जला करता है, ऐसे हर व्यक्ति को संसार में जीना चाहिए। मैं बात कर रहा हूं आज किसी भी व्यक्ति के जीवन में अनासक्त कर्म योग। व्यक्ति संसार में रहे, संसार के बीच रहे, लेकिन जैसे संसार में दो चीजें रहती है, कीड़ा भी रहता है और कमल भी रहता है, लेकिन कीड़ा धीरे धीरे धंसता चला जाता है और कमल धीरे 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 बाहर आता रहता है। मनुष्य की बड़ी विचित्र प्रकृति होती है, जैसे जैसे आदमी बढ़ता है वैसे वैसे और धंसता है, जैसे जैसे कमाता है वैसे वैसे और लोभ बढ़ता है, जैसे जैसे लाभ होता है वैसे वैसे लोभ की प्रवृत्ति और प्रकृति इंसान की और बढ़ती रहती है। संतुष्टि इंसान के पास नहीं आती। दुनिया में सबसे सुखी आदमी वो नहीं जो करोड़पति है, वो भी सुखी नहीं जो अरबपति है, वो भी सुखी नहीं जो खरबपति है। दुनिया में एक ही आदमी सुखी है जो संतोषपति है, जिसने जिंदगी में संतोष के व्रत को धारण कर लिया है, संतुष्ट जीवन जीना जिस व्यक्ति ने शुरू कर दिया है, दुनिया का सबसे सुखी आदमी, सबसे आनंद से जीने वाला आदमी, सबसे प्रेम और मिठास से जीने वाला आदमी वही होता है। जिंदगी बड़ी गजब की होती है। आपको पता है, हम जिंदगी भर बेटा बेटा, बहू बहू, परिवार परिवार करते रहते हैं, शरीर शरीर करते रहते हैं, पर बेटा बहू की अमानत दिमाग में लो, बेटा बहू की अमानत, बेटी जमाई की अमानत, शरीर शमशान की अमानत। सोचो तुम्हारा कौन है? हर जीव इस बात का चिंतन करे कि तुम्हारा कौन है। तुम कहते हो बेटा मेरा, वो तभी तक तेरा है जब तक उसके पीछे बीबी ना आ गई। आप सोचते हैं बेटी मेरी, वो तभी तक आपके है जब तक जमाई ना आ गया। आप सोचते हैं शरीर मेरा, और ये तभी तक मेरा है जब तक शमशान नहीं पहुंच गया। अंततः इंसान सोमवार को जन्मता है, मंगलवार को स्कूल जाता है, बुधवार को शादी करता है, गुरुवार को बच्चे पैदा करता है, शुक्रवार को बीमार पड़ता है, शनिवार को बिस्तरों में चला जाता है और रविवार को राम राम सत्य हो जाता है। सात दिन की छोटी सी जिंदगी में कहां आदमी बुद्धि लगाता है कि मैं कौन मेरा और कौन तेरा। भगवान कहते हैं दुनिया में जियो मेरे भाई, लेकिन अनासक्त बनकर जियो। आदमी की सबसे बड़ी आदत होती है, वेदों ने जीवन जीने की चार व्यवस्थाएं दी। पहली जीवन की व्यवस्था है शिक्षा के लिए, दूसरी जीवन की व्यवस्था है संसार के लिए, तीसरी जीवन की व्यवस्था है वानप्रस्थ के लिए, और चौथी जीवन की व्यवस्था है अपनी मुक्ति की साधना करने के लिए। लेकिन इंसान दूसरे आश्रम में जैसे ही जाता है, बाहर निकलना उसके संभव नहीं होता। मैं इसीलिए कहा करता हूं, बचपन में पढ़ाई कर लो तो जवानी सुख से जियोगे, जवानी में कमाई कर लो तो बूढ़ापा सुख से जियोगे, पर बुढ़ापे में पुण्याई कर लो तो अगला जन्म सुख से जियोगे। और ये जो तीसरा चरण इंसान का होता है जीवन में पुण्याई करने का, भगवान कहते हैं हर किसी व्यक्ति को संसार में जीना, संसार में रहना तो हमारी मजबूरी है, लेकिन संसार के प्रति आसक्ति पालना, संसार को अपने भीतर बसाना, आप संसार में रहे तब तक कोई दिक्कत नहीं, जिस दिन संसार आपके भीतर आ गया उस दिन आप दुनिया में उलझने शुरू हो जाएंगे। हम संसार में हैं तब तक कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब संसार हमारे भीतर बसना शुरू हो जाता है, हमारे भीतर रमण करना शुरू कर देता है, तब हम दुविधा में फंस जाते हैं। इसलिए भगवान कहते हैं हर किसी श्रावक के लिए पहला धर्म वो हमें बता रहे हैं, और वो है तय कर लो मैं संसार में तो रहूंगा लेकिन मुक्त मन बनकर जीऊंगा, सबके साथ रहूंगा, लेकिन वैसे ही जैसे कीचड़ में कमल रहता है, मुक्त बनकर जीता है, अपने आप को संसार से अलग थलग करके जीता है। मुक्त मन बनाकर संसार में जियो, दौड़ते रहोगे, कितना भी धन का संग्रह कर लो, एक बात तय करो, लेकर क्या जाओगे और छोड़कर क्या जाओगे? सारा ही छोड़कर जाना ना। कितने भी वस्त्रों का, कितने भी जमीन जायदाद का, मेरे भाई दो गज कफन का टुकड़ा और छह फुट जमीन का टुकड़ा भी मरने के बाद इस शरीर को नसीब हो जाए तो समझना बड़े किस्मत वाले थे। बाकी आदमी कमाता है, धूल धानी राख छाणी, जिंदगी भर लगा रहता है, लगा रहता है, लगा रहता है। एक पल में आंखें बंद हो गई। आदमी रात को कहता है अरे मेरी आंख खुली तो सपना टूट गया। मेरे भाई रात को जो हम देखते हैं वो रात के सपने होते हैं, पर दिन में हो जो हम देख रहे हैं वो दिन के सपने हैं। रात के सपने तब टूटते हैं जब आंख खुल जाती है, और दिन के सपने तब टूटते हैं जब आंख बंद हो जाती है। इसलिए आज जो हमें भगवान मुख्य मार्ग हमारे जीवन का दे रहे हैं, वो कहते हैं हर कोई व्यक्ति अपने जीवन में इस बात के लिए पूरा सन्नद्ध हो जाए, मैं संसार में दुनियादारी में रहूंगा, लेकिन अपने मन को थोड़ा निर्लिप्त कर लूंगा, मन को थोड़ा बाहर निकाल लूंगा, मन को थोड़ा मुक्त कर लूंगा। बड़ा गजब होता है।
भैंस पानी में चली जाए तो बाहर निकलना नहीं चाहती, सुअर गंदगी में चला जाए तो बाहर निकलना नहीं चाहता, आदमी संसार में फंस जाए तो बाहर निकल नहीं पाता है। भगवान हमें इसलिए मार्ग दे रहे हैं, अनासक्त जीवन। अनासक्ति मतलब जो आ तो सकती है पर जा नहीं सकती। आसक्ति का मतलब क्या है? आसक्ति, बोलो मुंह से, आसक्ति जो जिंदगी में आ तो सकती है पर वापस जा नहीं सकती है, पर जो व्यक्ति उसको जीत कर बाहर निकल जाता है वो अनासक्त कर्म योगी बनने का लाभ उठा लेता है। बचपन खिलौनों में चला गया, जवानी पत्नी और पैसे में चली गई, बुढ़ापा पोते पोतियों में चला गया। सोचो प्रभु भजन कब करेगा इंसान? बचपन खिलौनों में रह गए, जवानी पत्नी पैसे में रह गई, बुढ़ापा किसमें गया, किसमें गया? बुद्धि लगाओ, हम्म, पोते पोतियों में चला गया। सोचो जीवन में प्रभु भजन कब करोगे, ईश्वर का भजन कब करोगे? वही मोह माया, वही राग आसक्ति मनुष्य की पलती रहती है। आओ हम कुछ दिव्य मंत्र आज अपने जीवन के साथ जोड़ते हैं, जिससे व्यक्ति अपने जीवन में संसार में रहते हुए मुक्ति के मार्ग पर अपने कदम बढ़ा ले, संसार में रहते हुए भी शांति के लिए अपने कदम बढ़ा ले, संसार में रहते हुए भी आत्म कल्याण के लिए अपने कदम बढ़ा ले, संसार में रहते हुए मुक्ति का मार्ग अपने हाथों से आत्मसात कर ले। भगवान पहला मार्ग हमें दे रहे हैं हर किसी इंसान के जीवन में जीने के लिए, और वो पहला मार्ग है तय करो मैं संसार में रहूंगा, लेकिन पहला शब्द मैं भोग की मर्यादा रखूंगा। क्या रखूंगा? शब्द दिमाग में लो, मर्यादा। मर्यादा का मतलब होता है सीमा निर्धारित कर लेना। मैं किसी भी चीज का सेवन तो करूंगा, लेकिन उसके सेवन करने की अपनी कुछ मर्यादाएं होगी। अगर कोई भी व्यक्ति मर्यादाओं में रहे, अरे मर्यादाओं का अगर उल्लंघन कर देगा, लक्ष्मण ने खींची हुई रेखा का अगर सीता ने उल्लंघन किया तो रावण के चुंगल में फंस गई। और कोई इंसान अगर ईश्वर के द्वारा, भगवत पुरुषों के द्वारा, आगमों के द्वारा, वीतराग पुरुषों के द्वारा जो हमारे जीवन जीने की मर्यादाएं हमें दी गई है, अगर हम उनका उल्लंघन करते हैं तो आदमी संसार में उलझता है। भगवान कहते हैं पहला निर्णय करो, और वह है भोग की मर्यादा। मैं संसार में किसी भी वस्तु का, व्यक्ति का, सांसारिक सुखों का कितनी सीमा तक उपयोग करूंगा। मेरे भाई दुनिया बड़ी गजब की है। एक आटे की गोली मछली को लुभा लेती है, फंस जाती है ना, और हिरण कानों में आने वाले सुंदर संगीत को सुनकर फंस जाता है। हाथी भली नकली हथीनी बनाई हुई हो तो भी उसको देखकर उलझ जाता है। तो जब ये जीव एक एक इंद्रिय में उलझ जाते हैं तो भगवान कहते हैं जो व्यक्ति पंचेंद्रियों में श्रावक होने का मतलब ये नहीं कि श्रावक को सब कुछ करने की छूट है।
मेरे भाई, जगने की कोई उम्र नहीं होती। कुछ लोग होते हैं जो 30 साल की उम्र में भी अपने जीवन में अच्छे धार्मिक संस्कारों को जोड़ लेते हैं, और कुछ लोग होते हैं जो 80 साल के हो जाएं तब भी उनको लगता है मैं और खा लूं, मैं और जी लूं, मैं और उपभोग कर लूं, मैं और दुनियादारी को बटोर लूं, लगा रहता है। कई लोग होते हैं, कई बार ऐसा होता है बेटा तो रात्रि भोजन का त्याग कर देता है पर बाप अभी भी उलझा का उलझा रह जाता है। बहू रात्रि भोजन का त्याग कर देती है पर सास को लगता है मुझे अभी भी ब्याह शादियों में खाना है। मैं जीवन का मंत्र आपको देना चाहूंगा, जिंदगी को बदलने की, जिंदगी को सुधारने की कोई उम्र नहीं होती। जब व्यक्ति अपने आप को तय कर लेता है, भगवान कहते हैं तय करो भोग की मर्यादा। मैं संसार में अमुक सीमा तक संसार का सेवन करूंगा, 25 साल, 30 साल, 35 साल, 40 साल, 45 साल, 50, 55, 60, अरे 65, 70, कहीं ना कहीं तो इंसान को अपनी सीमा निर्धारित करनी पड़ेगी। मैं इतने वस्त्रों का उपयोग करूंगा, मैं इतनी साड़ियों का उपयोग करूंगी, मैं इतनी जमीन जायदाद का। आपको लगता है आपके पास 8-10 प्लॉट है, जिंदगी आप आराम से जी सकते हैं, आपके बच्चे कमाकर आराम से खा सकते हैं। मेरे भाई, हमसे ज्यादा अच्छे तो वो पंछी होते हैं जिनके बच्चों को पंख लग जाए तो आसमान में छोड़ देते हैं। हम 80 साल के हो जाएं तब भी हमें लगता है हमारे बच्चे भोले हैं, वो धंधा नहीं कर पाते हैं। मेरे भाई, मुक्त हो जाओ। अपनी आत्मा का कल्याण कब करोगे जरा सोचो तो सही। 40 साल की उम्र में आप धन के पीछे भाग रहे थे, 50 में भी भाग रहे थे, और 60 में, 60 में वही भागम भाग। और यथार्थ तो यह है 70 साल के हो गए तब भी इंसान अगर भागम भाग है तो जरा सोचो वो इंसान मुक्ति की व्यवस्था कैसे करेगा। पहला आश्रम गया, दूसरे आश्रम की उम्र गई, तीसरी की भी आधी जा रही है। मुझे किसी ने एक बार कहा था, साहब बच्चों को दीक्षाएं नहीं दी जानी चाहिए। मैं कहता हूं अच्छा चलो नहीं दी जानी चाहिए, पर बूढ़े तो निकल कर आने चाहिए। बच्चों को नहीं दी जानी चाहिए, ठीक है माना, पर बूढ़ों को तो निकल कर आना चाहिए। मेरे भाई, संसार की धारा इंसान के साथ ऐसी जुड़ती है, ऐसी जुड़ती है, रचा रहता है, बसा रहता है, डूबा रहता है, उसी में आदमी जिंदगी अपनी जीता रहता है। याद रखना, मैंने पहला अनुरोध किया, भोग की मर्यादा। मैं अपने जीवन में अमुक सीमा तक अमुक वस्तु का, अमुक चीजों का उपयोग करूंगा। और अगर हमने वो मर्यादा नहीं बनाई, आदमी बूढ़ा हो जाएगा तब भी सुख की सुविधाओं को पाने का उसका मन कभी तृप्त नहीं होगा। कहते हैं सुकरात से एक युवक ने पूछा था, किसी भी व्यक्ति को संसार का सेवन कितनी बार करना चाहिए? सुकरात ने कहा जीवन में एक बार। कहा तब भी आदमी का मन तृप्त न हो तो कहा ठीक है साल में एक बार। कहा तब भी आदमी का मन अतृप्त हो तो कहा ठीक है महीने में एक बार। कहा तब भी आदमी का मन अतृप्त हो तो कहा ठीक है 15 दिन में एक बार। युवक ने कहा तब भी आदमी का मन तृप्त न हो तो सुकरात ने कहा सप्ताह में एक बार। और तब युवक ने कहा मेरा अंतिम प्रश्न है कि तब भी आदमी का मन तृप्त न हो तो सुकरात ने कहा तुम यहां से चले जाओ, मैं इंसानों से बात करता हूं, मैंने जानवरों से बात करनी बंद कर दी है।
जो व्यक्ति अपने मन और इंद्रियों पर इतना भी नियंत्रण नहीं रख पाता है, वो तो अपने सिर पे कफन बांधे और निकल पड़े जैसी जिंदगी जीनी हो। तो भगवान हमें अनासक्ति का जीवन जीने का मार्ग देते हुए कहते हैं, हर किसी व्यक्ति को अपने जीवन में संसार के सेवन की मर्यादा रखनी चाहिए। नंबर दो, हमें वो जीवन का पाठ पढ़ाते हैं और वह है हर किसी व्यक्ति को अपने जीवन में धन की मर्यादा रखनी चाहिए। कमा लो, कमा लो, कमा लो। सोचो आखिर कितना कमाकर कितना इंसान इकट्ठा करेगा। जब खर्च करने का नाम आता है तो हम बार बार सोचते हैं, और कमाने में आदमी सुबह से शाम, सुबह से शाम लगा रहता है, लगा रहता है, लगा रहता है। जिंदगी भर आदमी धन के पीछे लगा रहता है। याद रखना, धन तो आदमी को ऊपर ले जा सकता है, पर आदमी धन को ऊपर नहीं ले जा सकता है। नोट कर लेना आज ये बात। धन आदमी को ऊपर ले जा सकता है। आप बहुत पैसे वाले हैं, मंच पर आपको बैठाया जाएगा, सम्मान किया जाएगा, माला पहनाई जाएगी, तिलक किया जाएगा, शॉल उड़ाया जाएगा, दस लोगों के बीच आपकी महिमा गाई जाएगी, गौरव मिलेगा आपको। तो धन आपको तो ऊपर ले जा सकता है, पर आप धन को ऊपर नहीं ले जा सकते। आदमी अपनी जीवन की सीमा निर्धारित करे। मैं साठ साल का होऊंगा तब तक धंधा करूंगा, क्योंकि जब तक आप साठ साल के होंगे तय है आपके बच्चे तीस पैंतीस साल के हो जाएंगे, और तीस पैंतीस साल का बच्चा कोई डब्बू तो होता नहीं, कोई गंवार तो होता नहीं है, कोई अनपढ़ तो होता नहीं है, ऐसा तो है नहीं उसको बिजनेस करना नहीं आता। अगर बच्चे कमाने खाने लग गए, अपने पांव में खड़े हो गए, आप मुक्त हो जाओ मेरे भाई, अपने आत्म कल्याण के लिए अपने कदम बढ़ा दो।